चंद्रमा पर न्यूक्लियर पावर प्लांट बनाने जा रहे रूस और चीन, अमेरिका के दुश्मनों का इरादा क्या है? रूस ने चीन के साथ मिलकर चंद्रमा पर न्यूक्लियर पावर प्लांट स्थापित करने का ऐलान किया है। इसको लेकर दोनों देशों के बीच बातचीत एडवांस स्टेज में है। रूस ने 2035 तक इस परियोजना को अंजाम देने की डेडलाइन तय की है। इसके अलावा रूस ने न्यूक्लियर कार्गो स्पेसक्राफ्ट बनाने का भी फैसला किया है। रूस और चीन 2023-35 तक चंद्रमा पर एक परमाणु ऊर्जा संयंत्र स्थापित करने की तैयारी में है। यह खुलासा रूस की अंतरिक्ष एजेंसी रोस्कोस्मोस के प्रमुख यूरी बोरिसोव ने किया है। उन्होंने कहा कि इससे एक दिन चंद्रमा पर इंसानी बस्तियां बसाने में सहायता मिल सकती है। पूर्व उपरक्षा मंत्री बोरिसोव ने कहा कि रूस और चीन संयुक्त रूप से लूनर प्रोग्राम पर काम कर रहे हैं और मॉस्को परमाणु अंतरिक्ष ऊर्जा पर अपनी विशेषज्ञता के साथ योगदान करने को तैयार है। अगर रूस और चीन अपने प्रयास में कामयाब हो जाते हैं तो इसे अमेरिका के लिए तगड़ा झटका माना जाएगा। अमेरिका पहले से ही आर्टेमिस मिशन के जरिए चंद्रमा पर इंसानों को बसाने की तैयारी में है। 2035 तक का रखा लक्ष्य, बोरिसोव ने कहा। आज हम गंभीरता से एक परियोजना पर विचार कर रहे हैं। 2033-2035 तक हमारे चीनी सहयोगियों के साथ मिलकर चंद्रमा की सतह पर एक बिजली यूनिट पहुंचाने और स्थापित करने के लिए काम कर रहे हैं। उन्होंने कहा, सौर पैनल भविष्य की चंद्र बस्तियों को बिजली देने के लिए पर्याप्त बिजली प्रदान करने में सक्षम नहीं होंगे, जबकि परमाणु ऊर्जा ऐसा कर सकती है। संभावित योजना के बारे में उन्होंने कहा, यह एक बहुत ही गंभीर चुनौती है। इसे इंसानों की मौजूदगी के बिना स्वचालित मोड में किया जाना चाहिए। न्यूक्लियर कार्गो स्पेसक्राफ्ट भी बना रहा रूस। बोरिसोव ने परमाणु शक्ति से लैस कार्गो अंतरिक्ष यान बनाने की रूसी योजना के बारे में भी बात की। उन्होंने कहा कि परमाणु रिएक्टर को ठंडा करने के तरीके का समाधान ढूंढने के अलावा परियोजना से संबंधित सभी तकनीकी सवालों को हल कर लिया गया है। उन्होंने कहा, हम वास्तव में एक अंतरिक्ष टगबोट पर काम कर रहे हैं। यह विशाल साइक्लोपियन संरचना जो एक परमाणु रिएक्टर और एक उच्च शक्ति टरबाइन की बदौलत चलने में सक्षम होगी, बड़े कार्गो को एक कक्षा से दूसरी कक्षा में ले जाने, अंतरिक्ष मलबे को इकट्ठा करने और कई तरह के दूसरे काम को करने में सक्षम होगी। चंद्रमा पर खनन करने की तैयारी में रूस रूसी अधिकारियों ने चंद्रमा पर खनन की महत्वाकांक्षी योजना के बारे में पहले भी बात की है, लेकिन रूसी अंतरिक्ष कार्यक्रम को हाल के वर्षों में कई असफलताओं का सामना करना पड़ा है। तैंतालीस वर्षों में इसका पहला चंद्रमा मिशन पिछले साल विफल हो गया था, जब रूस का लूना 25 अंतरिक्ष यान नियंत्रण से बाहर हो गया और दुर्घटनाग्रस्त हो गया। मॉस्को ने कहा है कि वह आगे चंद्र मिशन लॉन्च करेगा और फिर एक संयुक्त रूसी चीन क्रू मिशन और यहां तक कि एक चंद्र बेस की संभावना तलाशेगा। चीन ने पिछले महीने कहा था कि उसका लक्ष्य 2030 से पहले पहले चीनी अंतरिक्ष यात्री को चंद्रमा पर भेजना है। दोस्तों, ऐसी और भी जानकारी सबसे पहले पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके बताएं आपको वीडियो कैसी लगी। धन्यवाद।